नमस्कार दोस्तों, हम लोग ऐसे दुनिया में जी रहे हैं जहाँ पे छुप पाना बहुत ही मुश्किल काम है, बट दुनिया में ऐसे कुछ घटना घटा है जो सुनने के बाद आपका रोंगटे खड़ा हो जाएगा। हम लोग आज बात करेंगे ऐसे पाँच Flight के बारे में जो Flight ऐसे गायब हुआ कि उसके पता भी अभी तक नहीं चला एंड उसके पीछे बहुत तरह तरह का कहानी भी है। तो हम लोग जानेंगे इसके पीछे क्या रीज़न है। कोई बोलता है ये Flight को आकाश ने निकाल लिया, कोई बोलते है ये समुद्र में समा चुका है। तो क्या है इसके पीछे रीज़न, ये सब जानेंगे एंड ये क्या क्या Flight था वो भी जानेंगे। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त जीत एंड आप देख रहे हैं NOWLEDGE BURNER। दोस्तों, हम लोग पहले जिस Flight के बारे में बात करने वाले वो है Malaysian airline flight MH370। ये Flight दो सौ उनचालीस लोगों को लेके 8 मार्च 2014 को कुआलालंपुर से लेके बीजिंग जाने के लिए रात बारह बज के तीस मिनट के आसपास रवाना हुआ था। ये Flight 5 घंटा 30 मिनट का जर्नी था, बट जब Flight रवाना हुआ वहाँ से सिक्स चालीस मिनट बाद इस Flight के साथ जितना भी संपर्क था वो टूट चुका था, एज वेल एज जो भी रडार कनेक्शन है वो भी टूट चुका था। इसके बाद उस Flight के साथ संपर्क करने की कोशिश भी किया गया बट संपर्क नहीं हो पाया। इसके वजह से नेक्स्ट दिन मतलब 9 मार्च 2014 को इस Flight को ढूँढने के लिए जितना भी नियरेस्ट कंट्री था सबके साथ संपर्क किया गया, as well as Bay of Bengal मतलब बंगाल का जो खड़ी है वहाँ पे भी छानबीन करने का स्टार्ट किया गया। इस छानबीन में अप्रॉक्सीमेटली बहुत सारा पैसा का खर्च किया गया है। इसके साथ साथ बहुत सारा शिप्स एंड बहुत सारा Flight को भी इसको इस्तेमाल किया। इस कुछ दिन छानबीन करने के बाद तरह तरह का फैक्ट निकल गया, जिसके अंदर मेन फैक्ट था कि इस Flight के अंदर 500 पाउंड के आसपास लिथियम आयन बैटरी था, जिसकी वजह से इस Flight ब्लास्ट हो सकता था एंड समुद्र में गिर सकते हैं। जो दूसरे वाला फैक्ट निकल कर इस Flight को हाईजैक भी किया जा सकता था, क्योंकि ये जो Flight है जब उड़ा था, जब रेडर कनेक्शन से निकल गया, इसके बाद भी सैटेलाइट कनेक्शन इसके साथ जुड़ा हुआ था एंड ये Flight 5 घंटे तक भी सफ़र किया था किया गया। बट हाईजैक होता तो कोई इसका जिम्मेदारी लेता था, बट कोई जिम्मेदारी नहीं लिया। इसके वजह से पता चला कि ये हाईजैक भी नहीं हुआ। इसके बाद तरह तरह का फैक्ट निकल के आया, 3 साल तक इसके ऊपर जांच चलते रहे, बट इस जांच के बाद भी कुछ भी पता नहीं चला। अप्रॉक्सीमेटली 2017 जनवरी के आसपास इसके ऊपर जितना भी जांच चल रहा था सब कुछ बंद कर दिया गया एंड ये भी बताया गया कि ये flight crash होने की वजह से समुद्र में समा गया एंड इस Flight को ढूंढा भी नहीं जा सका एंड कुछ मलबा भी नहीं मिला इस Flight. तो आपको क्या लगता है काइंडली कमेंट पे लिखिए। दोस्तों, दूसरे नंबर पे हम लोग जिस Flight के बारे में बात करने वाले वो Flight है Flight 914। इस Flight को हम लोग DC-4 नाम से भी पहचानते हैं। ये Flight जुलाई सेकेंड 1955 में न्यूयॉर्क से लेके मायामी तक जाने के लिए रवाना हुआ था। ये Flight रवाना होने के 30 मिनट के बाद इस Flight के साथ जितना भी संपर्क था वो भी टूट चुका था। इसके साथ साथ जितना भी रडार कनेक्शन था वो भी टूट चुका था। संपर्क करने की कोशिश भी किया गया बट संपर्क हो नहीं पाया। इसके बाद इस Flight को ढूंढा गया एंड कुछ इन्वेस्टिगेशन भी हुआ। इसके बाद यह भी पता चला कि यह Flight को आसमान ने निकाल लिया और कोई भी क्रैश वगैरह से इस Flight समुद्र में समा गया। ये बोल के इस केस को क्लोज कर दिया गया था।
इस घटना का कुछ दिन तक इस फ़्लाइट के बारे में छानबीन चला एंड कुछ इन्वेस्टिगेशन भी चला। इस इन्वेस्टिगेशन के बाद ये भी बताया गया कि ये फ़्लाइट समुद्र में समा गया कुछ क्रैश के वजह से। इसके बाद सैंतीस साल बाद 1992 में मायामी एयरपोर्ट से दो घंटे की दूरी पे करकस वेनेजुएला नाम का एक एयरपोर्ट है, वहाँ पे इस फ़्लाइट को लैंड कराया गया। ये भी आपको सुन के शौक हो जाओगे कि ये फ़्लाइट कैसे लैंड कर सकते हैं, वो भी 37 ईयर्स के बाद। बट ये फैक्ट है और ये न्यूज़ में भी आया था कि ये फ़्लाइट को वहाँ पे उतारा गया एंड वहाँ का जो एटीसी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर उनके साथ भी कुछ टाइम तक बात किया। एंड कुछ टाइम के बाद जब ग्राउंड क्रू को फ़्लाइट के पास भेजा जा रहा था, जो पायलट था उनके तरफ़ से ये भी बताया गया कि किसी को भेजने का ज़रूरत नहीं। इसके बाद ये फ़्लाइट वहाँ से फिर से उड़ा एंड आसमान में गायब हो गया। ऐसे एटीसी के साथ जो भी बात हुआ था उसको जब्त भी कर लिया गया क्योंकि सिक्योरिटी रीज़न के वजह से। तो आपको क्या लगता है ये फ़्लाइट क्या है, ये फैक्ट सही है और नहीं है? आप लोग कमेंट में बताइए। दोस्तों तीसरे नंबर पर हम लोग जिस फ़्लाइट के बारे में बात करने वाले वो है Lady be good. इस फ़्लाइट को हम लोग बी ट्वेंटी फोर टी नाम से भी पहचानते हैं। ये एक मिलिट्री फ़्लाइट है एंड उसके अंदर एक ऑटोमेटिक डायरेक्शन फाइंडर नाम का सिस्टम डेवलप किया गया था, जिसके सहारे ये जिस जगह पे बम गिराना चाहता था उस जगह पे सटीक बम गिरा सकता था। इसके वजह से उस टाइम पे ये बहुत ही कम वाला फ़्लाइट था। ये flight फोर्थ अप्रैल 1943 सॉल्स जो लीबिया के अंदर एक मिलिट्री बेस था, वहाँ से निकल के इटली की तरफ़ जाने के लिए रवाना हुआ। कुछ टाइम के बाद इसके साथ संपर्क था वो भी टूट चुका था, रडार सिस्टम भी काम नहीं कर रहा था। इसके वजह से सब लोगों को लगा ये फ़्लाइट गुम हो चुका और दूसरे कोई जो एनिमी है उनके तरफ से इस फ़्लाइट को नष्ट कर दिया गया। उसके बाद कुछ टाइम तक इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चला। इन्वेस्टिगेशन के बाद ये बताया गया कि ये फ़्लाइट सहारा डेजर्ट के अंदर sandstorm as well as low visibility के कारण ये फ़्लाइट समुद्र में समा चुका है एंड बाद में इस फ़्लाइट के ऊपर जो भी इन्वेस्टिगेशन चल रहा था उसको बंद कर दिया गया। इस घटना का ठीक पंद्रह साल बाद 1958 में लीबिया डेजर्ट के ऊपर से कुछ लोग जा रहा था जो डी आर ऑयल कंपनी का लोग था। उस टाइम जाने के टाइम पे नीचे कुछ मलबा दिखा उन लोगों को, जो फ्लाइट का मलबा उन लोगों को लगा। इसके बाद नियरेस्ट जो एयर अथॉरिटी उनको इन्फॉर्म किया गया कि यहाँ पे कुछ मलबा है। उनके तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला क्योंकि उस टाइम पे कोई फ्लाइट गुम होने कोई रिपोर्ट नहीं था उन लोगों के पास। इसके बाद ठीक एक साल बाद 1959 में डी आर कंपनी का ही कुछ कंपनी सेम रूट से जा रहा था। जाने के टाइम पे सेम मलबा उन लोगों को दिखा एंड जो भी एयरपोर्ट अथॉरिटी उन लोगों को भी इन्फॉर्म किया, एज वेल एज जो ऑयल कंपनी उनको भी इन्फॉर्म किया गया। तो ऑयल कंपनी की तरफ से एक ग्राउंड टीम उस जगह पे भेजा गया एंड इसको इन्वेस्टिगेशन करने के लिए बताया गया। इन्वेस्टिगेशन करने के बाद वहाँ पे पता चला कि ये फ्लाइट उस जमाने का था, मतलब 1943 का था एंड 16 साल बाद वहाँ पे कुछ चीज़ उनको मिला, जैसे यूनिफॉर्म मिला एज वेल एज कुछ डायरी भी उन लोगों को हाथ लगा। इसके बाद ये इन्फॉर्मेशन जो मिलिट्री बेस उनको भी इन्फॉर्म किया गया एज वेल एज जो एयरपोर्ट अथॉरिटी है उनको भी इन्फॉर्म किया गया। उसके बाद इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चला, अप्रोक्सीमेटली एक साल तक इन्वेस्टिगेशन चलने के बाद तरह तरह का फैक्ट निकल के आया कि ये Flight जब चल रहा था फटक से ये स्टॉर्म की वजह से यहाँ पे गिरा, एज वेल एज ये जो Flight से बहुत साइड साइड में अप्रोक्सीमेटली 90 किलोमीटर के दूरी पे कुछ लोगों का बॉडी मिला, दूसरे साइड पे अप्रोक्सीमेटली 60 किलोमीटर के आसपास कुछ बॉडी मिला एंड दो बॉडी तब तक मिसिंग ही था एंड अभी तक मिसिंग ही है। वहाँ पे कुछ डायरी भी मिला जिसके अंदर मेंशन था किसके वजह से ये Flight मिसिंग हो चुका है, बट इसका कोई खुलासा अभी तक नहीं आया एंड उसको सीक्रेट एजेंसी ने रख लिया। तो आपको क्या लगता है ये, ये Flight क्यों मिसिंग हुआ था? आपका जो भी मौत है वो काइंडली कमेंट पे लिखिए। एंड दोस्तों लास्ट में बोलना चाहूँगा, ये हमारा नया प्रयास है तो कुछ गलती हो सकता है, तो काइंडली कमेंट पे लिखिए क्या क्या सुधारना चाहिए एंड क्या क्या इंप्रूव करना चाहिए। एज वेल एज वीडियो अच्छा लगा तो काइंडली कमेंट पे लिखिए, एज वेल एज चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलना एंड वीडियो को शेयर कीजिए एंड दूसरे को भी देखने के लिए मौका दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।